हेलो एवरीवन, मैं आपका अपना physics buddy Niteen Arya from NCERT express channel और मैं आपके लिए लेके आता हूँ फिजिक्स के फंडे। फिजिक्स के फंडे मीन्स आपके लिए फिजिक्स के लेक्चर्स जो कि आपको डराते हैं थोड़ा सा और आपको हॉन्टेड करते हैं कि यार फिजिक्स तो टफ है, ये है वो है। तो जैसे बच्चा लोग आपको पता है कि मैंने आपके लिए ELECTRICITY का चैप्टर की लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट की हुई है और ये इस लेक्चर सीरीज़ का आखिरी लेक्चर है जो कि थ्योरी लेक्चर है। उसके बाद आपको इस पर क्वेश्चन ऑन क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे सामने स्क्रीन पर electricity lecture number 13 electric power. तो इसमें बेसिक्स हम क्या बात करने वाले हैं, इसमें हम Electric power की बात करने वाले हैं, Electric power के साथ साथ इलेक्ट्रिक एनर्जी की बात करने वाले हैं और उसके साथ साथ एसआई यूनिट ऑफ पावर की बात करने वाले हैं। और इन सब बात करने से पहले यार मैं आपसे एक शेयर, थॉट शेयर करना चाहता हूँ अपना, ताकि आपके देखो जैसे एग्जाम्स है, आप ये सोचते होगे कि यार वो बहुत टैलेंटेड है, उसमें कुछ ज़्यादा दिमाग है, या आप अपने आप को कंपेयर करते होगे दूसरे से कि वो बहुत टैलेंटेड है, उसमें ज़्यादा कैपेबिलिटीज़ हैं या ज़्यादा दिमाग है, या वो स्पोर्ट्स में अच्छा है, या वो गुड लुकिंग है, एंड सो मैनी थिंग्स। तो देखो बच्चा लोग, ये जो चीज़ है आपको लाइफ लॉन्ग हमेशा से अभी से याद रख लेनी है, समझ लेना है, ये ज़िंदगी में कभी नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? देखो एक लाइन है, एक क्योट है कि your hard work and dedication with consistency. Consistency बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। Your hard work and dedication with consistency beats any one talents. इसके कहने का मतलब है, इसका मतलब है आपको सबको पता है कि आपको अगर लाइफ में सक्सेस पानी है, आपको लाइफ में कुछ भी अचीव करना है, बड़ा अचीव करना है, तो आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। आप फेलियर आएंगे आपकी लाइफ में, आप फेल होगे, गिरोगे, फिर उठोगे, ये सब चीज़ें चलती रहेंगी, बट आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा, बार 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 चीज़ें करते जाना पड़ेगा। अगर आप किसी भी अपने क्लास टॉपर का एग्जाम्पल ले लो, किसी भी ग्रेट सक्सेसर का एग्जाम्पल ले लो, either cricket, either Bollywood, either musician, either anyone, उसने क्या किया है, उसने अपनी लाइफ में कंसिस्टेंट रहा है, मतलब वो रेगुलर चीज़ें करता रहा है, करता रही है, करती रही है। क्योंकि कंसिस्टेंसी ऐसी चीज़ है कि आप जब किसी चीज़ को लॉन्ग पीरियड तक करते जाते हो, करते जाते हो, प्रैक्टिस करते जाते हो बार बार, तो उसमें मास्टरी हासिल कर लेते हो। सो सक्सेस का क्या मंत्र है कि you have to be consistent with dedication and hard work. So इसी के साथ आज का अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। देखो मैं ये बात क्यों बोल रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि देखो जैसे लेक्चर नंबर 13 आ चुका है इस चैप्टर का। इस लेक्चर में मैंने 13, इस लेक्चर में, इस चैप्टर में मैंने आपको लेक्चर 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 आ रहा है बार बार, इस चैप्टर में मैंने आपको 13 लेक्चर बताए हैं। इन 13 में से 4-5 लेक्चर आपके क्वेश्चंस के भी हैं, या 3-4 तो हैं ही एटलीस्ट। तो आपको इसमें कंसिस्टेंट रहना है, आपको पढ़ते रहना है, आपको बार बार, एक बार समझ नहीं आ रहा दूसरी बार, दूसरी बार नहीं तीसरी बार, कमेंट डाउन को करो जो समझ नहीं आ रहा, ताकि मैं आपके डाउट सॉल्व करूं। तो आपको कंसिस्ट, कंसिस्टेंट रहना है और अपने डाउट्स पूछते जाना है एग्जाम पर्पज से। और अगर आप लाइफ में कुछ और कर रहे हो तो वहाँ पे भी कंसिस्टेंट रहना है। तो आज का जो लेक्चर है लास्ट लेक्चर है इस चैप्टर का, फिर हम करेंगे इस पे क्वेश्चंस और फिर हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए लेक्चर करते हैं स्टार्ट। जैसे कि आपको ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ, बट इसमें थोड़ा सा एडवांस क्या है कि इलेक्ट्रिक एनर्जी की जो कमर्शियल यूनिट होती है, इलेक्ट्रिक एनर्जी जो पावर है उसका जो एसआई यूनिट होती है, Electric power को कैसे हम एक्सप्लेन करते हैं और अच्छे से, और practical applications of heating effect of current. जैसे मैंने आपको लेक्चर नंबर 12 में हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट बताया था, तो उसके practical application as you know, but still कि आपको थोड़े से और अच्छे तरीके से समझाने के लिए। तो देखो इसी के साथ साथ अभी तक अगर, अगर आपने हमारे टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसको ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको जो क्लास की एनोटेशंस हैं और जो आपको डीपीपीज हैं वो मिलती रहें। तो आ जाते हैं अपने लेक्चर पे। देखो जैसे लेक्चर क्या है, प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस, मतलब जो पहला हेडिंग है, जो पहला पेज है, practical applications of heating effect of current. तो मैंने तीन मेन एप्लीकेशंस लिखे हैं इसमें, electric iron, electric oven, electric heater. आपने अपनी लाइफ में और कुछ देखा हो या ना देखा हो, इलेक्ट्रिक आयरन और इलेक्ट्रिक हीटर तो देखा ही होगा। ऑब्वियसली ओवन थोड़ा कॉस्टली आता है, मेरे घर में भी नहीं है यार, तो मैंने भी नहीं देखा है, बट दुकान वुकान में देखा है, शॉप वगैरह पे ही देखा है। बट इलेक्ट्रिक आयरन और इलेक्ट्रिक हीटर तो सब नहीं देखा है। अगर हीटर भी नहीं देखा तो वो जो एक मेटल का वायरा रहता है ना, टंगस्टन का, जिसे हम रोड पे लपेट के रोड बना लेते हैं, जिससे पानी गर्म करते हैं, वो तो सबने ही देखा होगा। तो वो तीन मेन चीज़ें क्या हैं कि जब भी आप उसमें ELECTRICITY प्रोड्यूस कराते हो तो वो होता क्या है कि वो धीरे धीरे अपना टेम्परेचर इंक्रीज करते रहते हैं, करते रहते हैं और हीटअप करते हैं। तो ये तीन मेन एग्जाम्पल्स थे प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस के कि इलेक्ट्रिक आयरन सबने देखी है कि ELECTRICITY से रन होती है, इसके नीचे जो मेटल होता है एलॉय मेटल होता है, उस एलॉय मेटल की क्या खासियत है कि जो मैंने आपको रिलेशन बताया था रेजिस्टेंस वाले लेक्चर में कि रेजिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर पे, तो और उसका कोई अल्फा कोफिशिएंट होता है एलॉयस का, मेटल्स का, तो जब उसको कंटिन्यूस अमाउंट में आप ELECTRICITY करंट देते हो तो वो क्या होता है, हीटअप हो जाता है, और उस हीटअप की एनर्जी से हम हीट एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं और इस हीट एनर्जी से हम अपने जो <clears throat> कपड़े हैं उनको आयरन करते हैं। सिमिलरली इसी प्रोसेस पे जो इलेक्ट्रिक ओवन है, अगर ELECTRICITY उसमें रन कराओगे तो आप उसमें जो अपना फूड आइटम है उसको गर्म कर सकते हो, बेक कर सकते हो, सो मैनी थिंग्स। एंड जो इलेक्ट्रिक रॉड, जो इलेक्ट्रिक हीटर का एग्जाम्पल है वो भी सेम उसी कंसेप्ट पे वर्क करता है। ठीक है, तो ये बेसिक्स एप्लीकेशंस है, बहुत सारे एप्लीकेशंस और भी हैं, बट ये तीन चार बेसिक एप्लीकेशन है जो जनरली हम लाइफ में देखते हैं, जो जनरली हम अब टेंथ तक या नाइन्थ तक या सबके घरों में मिल जाते हैं। तो बेसिकली ये क्या है कि मेन एप्लीकेशंस हैं हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के। अब आ जाते हैं अपने मेन चीज़ पे। मेन चीज़ क्या है, Electric power. देखो Electric power ऑलरेडी मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बता दिया, बट स्टिल कि जैसे कि हम according to the Joule's law of heating effect, कि Joule's law of heating effect हमें क्या समझाता है कि जो मेरा हीट एनर्जी है H equals to I square R T है, कि जो मेरा हीट एनर्जी है H वो क्या है, आई स्क्वायर आर टी। यहाँ पे आई क्या है बच्चों लोग, यहाँ पे आई है करंट, यहाँ पे आर है रेजिस्टेंस और टी है टाइम। तो ये मेरा Joule's law of heating effect बताता है। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, अगर नहीं देखा है तो लेक्चर नंबर 12 देखिए, वहां से आपको समझ में आ जाएगा। सो, अब ये क्या बोल रहा है कि जूल्स लॉ के अकॉर्डिंग जो मेरी हीट एनर्जी है वो है आई स्क्वायर आर टी। तो वो रेट, रेट मीन्स जिस पे वो एनर्जी डिसिपेट होती है। अब देखो मैंने एक और फॉर्मूला बताया था कि जो मेरा एनर्जी होता है, एनर्जी इक्वल्स टू पा energy equals to power into time होता है, ठीक है। ये दो रिलेशन मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में समझाए थे, बताए थे। तो इसको लिख लेते हैं फॉर्मूला नंबर वन, इसको लिख लेते हैं फॉर्मूला नंबर टू। अब यहाँ से पावर निकालनी है तो एनर्जी अपॉन टाइम, और एनर्जी अपॉन टाइम करोगे तो देखो आपको सीधा सीधा क्या मिल जाएगा, आई स्क्वायर आर। तो यूजिंग फार्मूला वन एंड टू, अगर मेरे को फार्मूला जो ये है टू, ये जो ई है यहाँ पे हीट एनर्जी ही है बेसिकली, तो इसको क्या करना है कि यूजिंग फार्मूला टू, तो अगर मेरे को पावर चाहिए तो पावर कैसे आ जाएगी, heat energy upon time taken. और हीट एनर्जी क्या है बच्चा लोग यहाँ पे, I square R T upon time taken. ओहो हम अड़ गए हैं तो लो हट जाते हैं। तो ये यहाँ से जो पावर निकल के आएगा बच्चों लोग, पावर यहाँ से जो निकल के आएगा, यहाँ पे हम लिख देते हैं power P equals to I square R निकल के आ जाना है, टाइम से टाइम कट जाएगा, और ये ही मेरा समझाया गया है। अब इस आई स्क्वायर में अगर मैं Ohm's law यूज़ कर लूँ, अगर मैं Ohm's law लगा दूँ, तो Ohm's law क्या बोलता है, अगेन देखो Ohm's law बार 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 आता रहेगा, बार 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 आपको लिखना है कि Ohm's law क्या बोलता है, using Ohm's law V equals to I R. तो यहाँ पे जो आई स्क्वायर आर है इसको मैं आई आर इंटू आर लिख दूँ, या फिर ऐसे समझो कि इसको मैं power P equals to I R into I, और आई आर क्या है यहाँ पे V, तो वी आई। तो इस तरीके से मेरे फॉर्मूलेज बन के आते हैं। कोई ज़्यादा इसमें मैथ्स नहीं है, कोई ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं है, बस सिंपल रीअरेंजमेंट है फॉर्मूलोज का। देखो हमें पता है कि according to the Joule's law of heating effect, जो मेरा हीट जनरेट होती है किसी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में, किसी भी सर्किट में, किसी भी इंस्ट्रूमेंट में, जब हम उसमें इलेक्ट्रिक एनर्जी देते हैं, heat energy H equals to I square R T. और मैंने प्रीवियस क्लासेस में एट्थ नहीं नाइन्थ में पढ़ा है कि जो एनर्जी होती है और जो पावर के बीच का रिलेशन होता है, एनर्जी पावर इंटू टाइम। तो यहाँ से अगर मेरे को पावर चाहिए तो यहाँ पे एनर्जी कौन सी जनरेट हो रही है बच्चों लोग, हीट एनर्जी ओनली। तो heat energy upon time taken, I square R T upon T, T से टी कट जाएगा, P equals to I square R, ये जो रिलेशन लिखे हुए हैं यहाँ पे पहला, और power P equals to V I कैसे आता है अगर मैं Ohm's law यूज करूँ, V equals to I R. तो ये जो मेन दो फॉर्मूले हैं मेरे, ये जो मेन पावर P नहीं अच्छे से ड्रॉ करते हैं, ये जो मेन दो फॉर्मूले हैं मेरे, power P equals to V I, ठीक है, और P equals to I square and P equals to V square by R. अब ये जो लास्ट वाला फॉर्मूला है, अच्छा आई हट गया तो हटा देते हैं इसको, इससे बना देते हैं बॉक्स आपका।
ठीक है, ये आ गया मेरा बॉक्स। अब यहाँ पे जो वी स्क्वायर बाई आर का जो कंसेप्ट है, आप उसको ऐसे देखो कि <coughs> अब यहाँ पे इन्होंने करा क्या है, आई की वैल्यू को, आई की वैल्यू को ये जो वी स्क्वायर बाई आर का फॉर्मूला आया है, आई यहाँ पे ये मेरा Ohm's law यूज करा है, तो आर को उन्होंने क्या लिख दिया है, वी बाई आई, या फिर आई को क्या लिख सकते हो, वी बाई आर लिख सकते हो। तो इसी से आपको देखने को मिलेगा इन्होंने आई को using Ohm's law I equals to V upon R, using Ohm's law I equals to V by R. और जब इस फॉर्मूले को आप फॉर्मूला नंबर दे ही देते यार, कंफ्यूजन हो जाएगी वरना आपको। जब इस फॉर्मूले को आप फार्मूला नंबर थ्री में पुट करोगे, जब इस फॉर्मूले को आप फार्मूला नंबर थ्री में पुट करोगे तो आप, आप देखो, अरे ये नहीं यार, थ्री ये नहीं है, नेमिंग ही गलत हो रखी है, ठीक है। जब आप इस फॉर्मूले को, ये है फार्मूला नंबर थ्री, इस थ्री में पुट करोगे तो क्या मिलेगा इसको। अब देखो आई की वैल्यू रखनी है वी बाई आर, तो आई स्क्वायर क्या हो जाएगा, V square by R square, और आर से एक आर कट जाएगा। तो ये वाला जो रिलेशन है, ये वाला जो मेरा रिलेशन है, ये कैसे निकल के आएगा, इसको यहीं पे समझा देते हैं कि power P equals to V square upon R square into R. ओहो बिल्कुल ही अड़ गए, तो यहाँ नहीं लिखते हैं इसको, इसको हम लिखते हैं, इसको हम कहाँ लिखते हैं, कहाँ लिखते हैं, कहाँ लिखते हैं बताओ बच्चों लोग, इसको हम लिखते हैं यहाँ पे। अभी देखो ये P, power P equals to V I आपके समझ में आ गया है, तो इसको हम रब कर देते हैं दो मिनट के लिए, या इसको साइड में लिख देते हैं power, power P equals to, यहाँ से आया था मेरा आई स्क्वायर आर, और आई स्क्वायर आर को क्या लिखा था आपने, आई इंटू आई आर, और ये क्या आ गया था वी आई। एक फॉर्मूला मेरा ये बन के आया था, ठीक है। अब इस फॉर्मूले को हमने लिया समझ, अब इसको हम मिटा देते हैं अगेन, ये वी स्क्वायर बाई आर वाला फॉर्मूला समझ लेते हैं। देखो वी, जो आई है, आई को यहाँ पे इन्होंने लिखा है वी बाई आर, जब आई को वी बाई आर लिखा है तो आई की वैल्यू रख देंगे फॉर्मूला थ्री में, तो यहाँ से power P equals to V by R का whole square into R which is V square upon R, क्योंकि ऊपर आर है और नीचे आर स्क्वायर है। तो ये जो फॉर्मूला भी मैं लिख रहा हूँ आप लोगों के लिए, ये जो फॉर्मूला मैंने लिखा है आप लोगों के लिए, ये वाला फॉर्मूला, ठीक है, ये हो गया मेरा फॉर्मूला नंबर फोर। तो देखो मैंने सारे फॉर्मूले आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, power P equals to V I, power P equals to I square R और power P equals to V I, ठीक है, वी स्क्वायर बाई आर। तो तीन ये मेन फॉर्मूले हैं। ये लेक्चर आपके साथ शेयर करने का, ये लेक्चर बनाने का मेन कंसेप्ट यही था कि जो आप ये जो तीन फॉर्मूले का रिलेशन है आपको समझ में आ जाना चाहिए कि जूल्स लॉ से स्टार्ट करके इनको डराइव भी कराया जाता है। तो जूल्स लॉ से स्टार्ट करके मेरे को H equals to I square R T, heat energy H equals to power into time, तो वहाँ से पावर आ जाएगी आई स्क्वायर आर, और फिर Ohm's law यूज़ करके मेरे को ये दोनों तीनों फॉर्मूले निकाल लेने हैं, ठीक है। ज़्यादा कुछ इसमें कुछ कंसेप्ट नहीं है। बाकी ये जो डायग्राम है ये यहाँ पे ये दिखाता है बेसिकली, इसका मेन कंसेप्ट ये है कि जैसे आने वाले फ्यूचर में हमारे ईवीज आएंगे, E Ws, EVs means electrical vehicle, तो हमारी जो Electric power है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाने वाली है और इस पावर के बेस पे ही हमारे जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल होते हैं, जो उनके इंजन होते हैं वो रन करते हैं और वो स्पीड अप होते हैं, ठीक। अब आ जाते हैं मेन इसकी एसआई यूनिट पे। देखो एसआई यूनिट ऑफ पावर क्या है, वॉट। वॉट क्या है बेसिकली, वॉट नाम के साइंटिस्ट ने पावर का जो इन्वेंशन है या जो डेरिवेशन है वो बताया था कि कैसे हम पावर को देखते हैं। तो it is the power consumed by a device, कि वन वॉट क्या होती है कि power consumed by a device that carries a one ampere of current when operated to a potential difference of one volt. जैसे कि हमने अभी प्रीवियस वाले पेज पे पढ़ा है कि power P equals to V I, ठीक है, ये हमने फॉर्मूला पढ़ा है power P equals to V I. अब अगर मेरा एक एम्पियर करंट होगा और एक वोल्ट होगा मेरा पोटेंशियल डिफरेंस, तो जो उस पे, आ, उस पे जो पावर जनरेट होगी, जो उस इलेक्ट्रिक सर्किट में पावर होगी, उसको बोलेंगे वन वॉट। तो power P equals to one watt when, कब, potential difference equals to one volt और ampere current equals to one ampere. तो ये कब होगी, जब मेरा power P equals to one volt होगा। कब होगा बच्चा लोग, जब मेरा पोटेंशियल डिफरेंस वन वोल्ट होगा और मेरा जो करंट है वो वन एम्पियर होगा। तो यहाँ पे लिखा है दस one volt equals to दस one watt equals to one volt into ampere, और इसीलिए हम वन वोल्ट को क्या लिख सकते हैं, वन वोल्ट इंटू एम्पियर, ठीक है, वन वोल्ट इंटू एम्पियर। तो इसमें कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, इसमें कुछ ज़्यादा समझने की बात नहीं है। ऐसा ही यूनिट है, जैसे कि आपको पता है यूनिट्स हम मेजर करते हैं, हम यूनिट्स में नाप चीज़ों को मेजरमेंट करते हैं जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होती है। तो वन वॉट क्या है, ऐसा यूनिट ऑफ पावर है। उसको कैसे डिफाइन करते हैं कि वन वॉट जब होती है जब वन एम्पियर करंट फ्लो होता है वन पोटेंशियल डिफरेंस के वजह से, या पोटेंशियल डिफरेंस वन वोल्ट होता है सर्किट में और उसकी वजह से करंट प्रोड्यूस होता है वन एम्पियर। तो उस पर्टिकुलर पावर को, उस पर्टिकुलर इलेक्ट्रिकल पावर को हम बोलते हैं बच्चा लोग वन वोल्ट, ठीक है। वॉट, वॉट वाला, V A double T, watt, ठीक। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे। अब देखो ये जो नेक्स्ट चीज़ है ये काफ़ी प्रैक्टिकल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पे आपके दो मार्क्स के क्वेश्चन सीधे सीधे बनते हैं। तो सबसे पहले इसको हम क्या लिख देते हैं, इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसको हम क्या लिख देते हैं, इसको हम नोट डाउन कर देते हैं इंपॉर्टेंट चीज़। ऑब्वियसली वो सारी भी इंपॉर्टेंट हैं, इसको हम नोट डाउन कर देते हैं इंपॉर्टेंट। वो जो पीछे की चीज़ें हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, बट इस पे सीधे आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये ऐसा टॉपिक है जिस पे आपके सीधे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उससे भी ज़्यादा आपको पता होना चाहिए। देखो कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी क्या होती है कि जो वन वॉट है वो काफ़ी छोटी यूनिट है, छोटी मीन्स बहुत स्मॉल यूनिट है। तो <coughs> उस स्मॉल यूनिट का हम सिर्फ अपने जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है उसमें यूज़ नहीं कर सकते, हम सिर्फ थ्योरेटिकल या न्यूमेरिकल्स में यूज़ करते हैं। जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है, जो आपका घर में मीटर लग रहा है, मीटर मीन्स जिससे आपकी ELECTRICITY जनरेट होती है, जो आपके घरों में मीटर लगे होते हैं, 220 वोल्ट की पावर सप्लाई आती है, उससे करंट जनरेट होता है अलग अलग इंस्ट्रूमेंट पे अलग अलग रेजिस्टेंस की वजह से। तो वो जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है, वो जो Electric power होती है, उसको नोटेड डाउन करने के लिए हमने टाइप्स ऑफ इन्वेंशन किया है, इन्वेंशन भी नहीं, उसको थोड़ा सा बिगर यूनिट में कन्वर्ट किया है, और वो जो बिगर यूनिट है उसको हम बोलते हैं commercial unit of electric energy is a kilowatt hour. अब किलोवाट आवर क्या है? किलोवाट आवर बेसिकली क्या है कि एक घंटे में, एक घंटे में एक किलोवाट जब प्रोड्यूस होगी तो उस पर्टिकुलर एनर्जी को, उस पर्टिकुलर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हम बोलते हैं वन किलोवाट आवर। तो सबसे आपको पहले इसको समझने की ज़्यादा ज़रूरत है कि वन किलोवाट आवर क्या है कि commercial unit of electric energy, और उसको हम बोलते हैं के डब्ल्यू एच। इसको कॉमनली एज यूनिट भी बोला जाता है। यूनिट क्या बोला जाता है कि अगर आपके ELECTRICITY जो का जो बिल आता है बेसिकली, जो मीटर से वन यूनिट आती है, तो वन यूनिट को हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं कि एक घंटे में एक किलो वाटर, एक किलो वाटर कह रहा हूँ, एक घंटे में एक किलो वाट मेरी जो एनर्जी है वो डिसिपेट हुई है, वो खर्च हुई है, उसको हम बोलते हैं वन यूनिट। और उसके अकॉर्डिंग जो गवर्नमेंट्स हैं, जो अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट है, वो अपने स्टेट के अकॉर्डिंग ELECTRICITY का बिल आपको देते हैं। तो ये जो ELECTRICITY का बिल आता है उसकी जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है, जो वो वन यूनिट होती है, वो इस बेसिस पे होती है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है, ये जनरल साइंस में भी पूछा जा सकता है और इसमें तो पूछा ही जाएगा। तो commercial unit of electric energy is a kilowatt hour, commonly known as unit. तो यूनिट क्या है बेसिकली, इसको हम लिख देते हैं वन यूनिट क्या है, one unit equals to one K W H. और यहाँ पे के डब्ल्यू एच क्या है अच्छे से उसको एक्सप्लेन किया गया है। डब्ल्यू आपको मैंने समझा दिया है, वॉट है, पावर की एनर्जी है, Electrical power, इलेक्ट्रिकल एनर्जी की। अब देखो आप बोलोगे कि सर अभी तो आप पावर की एनर्जी बता रहे थे, वॉट, अब यहाँ पे एनर्जी आ गई। देखो मैंने आपको जब पावर समझाया उसी में एनर्जी और टाइम का कंसेप्ट समझाया। तो अगर मेरे पास पावर है और मैं उसमें टाइम मल्टीप्लाई कर दूँ तो वो क्या बन जाएगा, एनर्जी। यहाँ पे देखो मैंने जब आपको पावर समझाया तो यहाँ पे जो फॉर्मूला नंबर दो है, तो ये जो हीट एनर्जी है, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है ई, अगर पावर में मैं टाइम मल्टीप्लाई कर दूँ तो वो क्या बन जाती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो यहाँ से जो वन यूनिट है इसी तरीके से बनी है, कमर्शियल यूनिट वन यूनिट एक किलो वाट एक घंटे में, तो उसको क्या बोलते हैं, one K W H. K stand for kilo, W stand for watt, H stand for hour. अब देखो वन के एच सीधे सीधे उस, उसने इसको रिप्रेजेंट कर दिया कि वन के डब्ल्यू एच को हम कैसे लिख सकते हैं, where one K W H represent एक किलो में कितने यूनिट्स होते हैं, वन थाउजेंड। वॉट तो सिंपल वॉट है ही, ठीक है, वन वॉट आपको समझा ही दिया है। एक आवर में हमेशा जो हम टाइम नोट करते हैं, जो टाइम रिप्रेजेंट करते हैं, हम सेकंड्स में रिप्रेजेंट करते हैं। एक घंटे में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स। एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, सिक्सटी। तो sixty into sixty, thirty six hundred second, ठीक है। तो ये जो रिलेशन है ऐसे आता है। अब आप इसको मल्टीप्लाई करो सीधा सीधा, थर्टी सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव या थर्टी सिक्स के पीछे फाइव जीरो, तो इनको टेन की पावर फाइव लिख लेते हैं। तो जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या निकल के आ जाएगा, ये सीधा सीधा मेरा one K W H equals to three point six into ten की पावर सिक्स वॉट सेकेंड, ठीक है, ये आ गया वॉट सेकेंड। और इस वॉट सेकेंड को हम क्या बोल सकते हैं, जूल, क्योंकि हमने एट्थ क्लास में पढ़ा है, हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है कि जो एनर्जी की यूनिट होती है वो होती है बच्चों लोग जूल, ठीक है। तो ये one K W H three point six into ten to the power six one ten to the power six watt second कैसे आता है वो मैंने आपको समझा दिया है। तो ये बेसिक्स चीज़ें थी जो हमारी इस चैप्टर में रह रही थी, ये मैंने आपको कवर करा दी है। ये जो लास्ट स्लाइड है, ये जो लास्ट पेज है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वन के डब्ल्यू एच कैसे आता है ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। ये जो चीज़ है इंपॉर्टेंट है, आपसे बार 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 पूछी जाएगी, अभी भी पूछी जाएगी, नाइन टेन में भी पूछी जाएगी, नाइन टेंथ ही चल रही है, नाइन टेंथ में भी पूछी, टेंथ में भी पूछी जाएगी, बोर्ड्स में भी। उसके बाद आप इलेवन ट्वेल्थ में आओगे दोबारा पूछी जाएगी। अगर आप इलेवन ट्वेल्थ के बाद कोई एंट्रेंस एग्जाम देते हो उसमें भी पूछी जाएगी। जहाँ भी जनरल साइंस आएगा, जहाँ भी साइंस से रिलेटेड थोड़ा भी क्वेश्चन आ जाएगा फिजिक्स से रिलेटेड, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और वैसे भी इन जनरल लाइफ में भी इंपॉर्टेंट है ये चीज़ कि कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी क्या होती है। तो आज मैंने आपको क्या क्या पढ़ाया है, आज मैंने आपको तीन बेसिक्स चीज़ पढ़ाई है कि practical application of electric current, heating effect of current, वो आपको पता थी, बट स्टिल मैंने आपको समझाई है कैसे होता है क्या होता है, ठीक है। देन उसके बाद Electric power, ये जो Electric power के तीन मेन फॉर्मूले हैं, power P equals to V I, वो हमने बता दिया था। उसके बाद आई स्क्वायर आर और वी स्क्वायर बाई आर, उसको जन, अ, कैसे सॉल्व करना है, उसको कैसे अगर आए कि derive the relation of power P equals to V square R using Joule's law of heating effect, तो ऐसे जनरेट करना है। ऐसे जनरेट करने का कहने का मतलब है ऐसे डिराइव करना है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पर्पज से, ये पूरा का पूरा टॉपिक, ये जो मैंने इसमें लिखा है ये आपको सबका सब मिल जाएगा, बट आपको खुद से एक बार सेल्फ प्रैक्टिस करनी है, खुद से लिखना है और कोई डाउट आता है तो पूछना है। फिर उसके बाद ऐसा यूनिट ऑफ पावर वन वॉट होती है, one watt basically one volt into one ampere होती है। देन उसके बाद क्या बताया मैंने आपको इसमें कि जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी, उसको हम बोलते हैं one unit, one K W H. One K W H stand for one kilo watt hour, कि एक घंटे में एक किलो वाट जो मेरा पावर है वो जनरेट की गई है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी वेस्ट हुई है, डिसिपेट हुई है, ठीक है। तो इसी के साथ साथ अभी का लेक्चर करते हैं थोड़ा सा रैपअप, थोड़ा सा रैपअप नहीं, अभी का लेक्चर को करते हैं ख़त्म। और ये जो मैंने आपको पहले ऑलरेडी बता दिया है, आप जो बच्चे लोग हो इस जो हमारा Telegram Channel है इसको ज़रूर ज़रूर ज्वाइन करो, ताकि आपकी जो ये जितनी भी चीज़ें हैं, जो डेली क्लास शेड्यूल है, जो स्टडी Material है, जो डीपीपीज है, वो मिस ना हो। और साथ साथ जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है क्लास एनोटेशंस। क्लास एनोटेशंस क्या होता है बच्चों लोग, जो भी मैं ये चीज़ लिखता हूँ, जो अलग से मैं लिखता हूँ, वो आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा। तो इस सब चीज़ के लिए आपको बस क्या करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट हमारा जो Telegram Channel है उसको ज्वाइन कर लेना है और इतनी सारी चीज़ें आपको साथ साथ मिलेंगी। तो अभी के लिए सभी बच्चों का बहुत बहुत थैंक यू। जो हमारे साथ नए सब्सक्राइबर हैं उनका बहुत ज़्यादा थैंक यू। जो पुराने हैं और जिन्होंने हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कीजिए, और जो नए हैं वो भी ज्वाइन कीजिए। तो अभी के लिए सलाम, नमस्ते, राम राम। मैं आपका अपना फिजिक्स बड़ी Niteen Arya from NCERT Express, आपसे मिलूंगा जल्दी एक क्वेश्चन वाले लेक्चर में। ओके बच्चा लोग, बाय बाय।